हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सबके? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अच्छा, मैं आज गई थी चेलम पे रोड़ी। आ, रोड़ी का नाम आपने सुना होगा कि नहीं पता नहीं मुझे। ये रोड़ी सखर आ, एक छोटा सा शहर है सखर के बराबर में ही रोड़ी। तो वहाँ गई थी। वहाँ इतना अच्छे तरीके से चेलम मनाया जाता है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। ये चार साल से मतलब मनाया जा रहा है। मैं आपके साथ ये व्लॉग शेयर कर रही हूँ। आप मेरा व्लॉग देखें और एंजॉय करें और मुझे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और आप मुझे बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। अच्छा, ये चले जी स्टार्ट करते हैं हम व्लॉग। अच्छा, ये रोड़ी में ये सामने जो अभी मैंने आपको दिखाया ये अंदर के मनाज़िर हैं। बहुत रश थी, बहुत ज़ायरीन आए हुए थे चेलम पर। इतने लोग आते हैं, बहुत दूर दूर से आते हैं लोग। यहाँ मन्नतें मतलब उनकी पूरी होती है तो वो मन्नतें लेकर आते हैं, मन्नतें उठा कर जाते हैं। ये झूला है इमाम अली असगर का, आप देखें इसमें से भी लोग मन्नतें उठाते हैं और रख कर भी जाते हैं। और ये देखें करबला का ये इन्होंने अक्स बनाया हुआ है, ये इतना खूबसूरत बनाया हुआ है कि क्या बताऊं। अच्छा, यहाँ पे भी लोग मन्नत उठाते हैं, रखते हैं, मतलब ये सिलसिला चलता रहता है। और यहाँ पे इतना रश होता है, दूर दूर से लोग आते हैं ये चेलम मनाने। जैसे ईरान इराक़ में होता है बिल्कुल वैसे मना रहे हैं अभी चार साल से यहाँ रोड़ी में। तो हमने ये चेलम मनाया। यहाँ लोग पस, पैदल सफ़र करते हैं। तकरीबन जैसे ईरान में होता है कि पचासी किलोमीटर हमें पैदल सफ़र करना पड़ता है कि ईरान और इराक़ का। यहाँ भी लोग दूर दूर से आते हैं कि हमें वहाँ जाने की मतलब जो अफोर्ड नहीं कर सकता तो वो यहाँ नियत करके वो सफ़र अपना करता है पूरा। तो ये आप देखते जाएं कि लोग कैसे पैदल आ रहे हैं। उनको हाथ में अलम अब्बास का, गाज़ी अब्बास का अलम है। और बहुत सी लेडीज़ भी होती हैं, वो भी पैदल सफ़र करती हैं। अच्छा, मैं गई थी दो साल मैं भी गई थी, पैदल सफ़र मैंने भी किया था, लेकिन इस साल मेरी तबीयत कुछ मतलब सही नहीं थी, इस वजह से मैंने सफ़र नहीं किया। तो मैंने हस्बैंड को कहा कि चलें हम मुझे बाइक पर लेकर चलें, मैं ज़रूर जाऊंगी। अच्छा, ये जो ब्रिज है ये रोड़ी और सखर को एक साथ मिला मिलाती है और ये ब्रिज सिंध की मशहूर मतलब फ़ेमस ब्रिज है ये हमारी। अच्छा, ये सबील लगी हुई थी यहाँ पे, रास्ते में बहुत सारी सबीलें लगी हुई थी और।
जैसे पैदल लोग आ रहे थे तो पानी वगैरह, खाना पीना हर चीज़ उनको मिल रहा था। अच्छा ये मौक़िफ़ लगे हुए थे मतलब हर जगह से मौक़िफ़ मौक़िफ़ जहाँ चाहो आपको हर चीज़ यहाँ मिल जाएगी। अभी ये मैंने आपको अलम दिखाया, गाज़ी अब्बास अलमदार का अलम है, या नीचे पीर है साईं सदरुद्दीन शाह बादशाह। ये भी बहुत मतलब नाम वाला पीर है। आप सिंध सिंध का मतलब फ़ेमस जो है ना नाम है साईं का तो आप यूट्यूब पे देख सकते हैं इसकी हिस्ट्री। तो अभी हमें पाँच बज गए थे तो पूरा दिन हमने वहाँ गुजारा चेलम पे रोड़ी में। तो हम अभी निकले थे घर के लिए। मैंने कहा कि आपके साथ ये वीडियो थोड़ी शेयर करूँ कि पता चले कि चेलम हमारे यहाँ कैसे मनाया जाता है। आप देख सकते हैं कि कितना रश है। अभी मैं आपको रात को भी मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी और ये दिन की है। मतलब ये मतलब ख़त्म था चेलम तो लोग वापस जा रहे थे, हम भी वापस जा रहे थे। यहाँ बहुत सारी लेडीज़ आती हैं और जेंट्स वगैरह भी आते हैं, बच्चे तो बहुत होते हैं, हर चीज़ खाने पीने की यहाँ मिल जाती है आपको। आप देखें कैसे लेडीज़ सफ़र कर रही हैं, वो भी बग़ैर किसी जेंट्स के। यहाँ कोई भी इशू नहीं होता किसी चीज़ का। हर कोई बस मौला के गम मनाने आते हैं यहाँ पे। बस मौला का गम होता है और कुछ भी नहीं होता। ये देखें, ये <clears throat> मौक़िफ़ लगे हुए हैं, कितने मौक़िफ़ लगे हुए हैं और रास्ते में खाने पीने की हर चीज़ मिलती है। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए।